बड़ी खबर आपको दे दे मध्यप्रदेश में चित्रकूट विधान सभा उपचुनाव में कॉंग्रेस की जीत हुई है 14,333 वोटों से कॉंग्रेस की जीत हुई है चित्रकूट विधान सभा उपचुनाव में कॉंग्रेस विधायक प्रेम सिंग के निधन के बाद 9 नवंबर को यहां पर वोटिंग हुई थी और यह देखे किस तरह कॉंग्रेस कारेकरता भोपाल में जश्न बना रहे हैं चित्रकूट विधान सभा सीट पर उपचुनाव हुआ था 9 नवंबर को जिस पर कॉंग्रेस की जीत हुई है कॉंग्रेस के उमीदवार निलांचु चतुरवेदी की 14,000 से जादा वोटों से जीत हुई है बीजेपी के शंकर दयाल त्रिपाठी को उन्होंने हरा दिया है कॉंग्रेस विधायक प्रेम सिंग की निधन के बाद ये सीट खाली हो गई थी और इस पर एक बार फिर जीत हुई है कॉंग्रेस की नौ तारीक को वोट डाले गए थे करीब 65 प्रतिशत यहां पर मतदान हुआ था और ये देखे बोपाल में किस तरह जश्न मना रहे हैं कॉंग्रेस के कारिकरता चित्रकूट उप्चुनाफ से कॉंग्रेस के लिए अच्छी खबर कॉंग्रेस वधायक प्रेम सिंग के निधन के बाद ये सीट खाली हुई थी जिस पर एक बार फिर कॉंग्रेस ने बाजी मारी है